नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सडनली अगर आपकी डेटा लॉस हो जाती है, चाहे आप उसे डिलीट कर दिए हो, फॉर्मेट कर दिए हो या partition आपकी रॉ हो गई हो, तो आप किस तरह से डेटा को रिकवर करेंगे। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, कंप्यूटर डॉट टी एक्स टी एक हमारी टेक्स्ट फाइल है, इसे मैंने परमानेंटली डिलीट कर दिया और डिलीट करते ही आपकी जो डेटा है वो लॉस हो जाती है। सडनली वो लॉस हो जाती है, आपको अचानक से याद आती है अरे ये वैल्यूएबल डेटा थी, तो आप इसे कैसे रिकवर करेंगे, क्योंकि वो रिसाइकिल बिन में भी नहीं होती है। गूगल डॉट कॉम पे जाए और यहाँ पर टाइप करें 4DDiG Windows data recovery. Okay, इस ऑफिशियल वेबसाइट की जो लिंक है ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी। वहाँ पर आप सिंपली इस साइट के ऊपर विजिट करें और 4DDiG Windows data recovery जो सॉफ्टवेयर है इसे आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। साथ साथ बाय नाउ पर क्लिक करके आप इसे खरीद सकते हैं ताकि आप इसके फुल फीचर्स का इस्तेमाल कर सके। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सभी तरह के प्लेटफॉर्म के लिए उपयोगी सॉफ्टवेयर है, सभी तरह के सिनारियो के लिए भी। आप इसे लैपटॉप, पीसी, इंटरनल और एक्सटर्नल ड्राइव या USB pen drive, SD card वगैरह से डेटा को रिकवर कर सकते हैं। आपकी ऑडियो, वीडियो या डॉक्यूमेंट की फाइल हो साथ साथ, या कोई इमेज फाइल ही क्यों ना हो। साथ साथ अगर आपकी जो डेटा है डिलीट हो गई है, फॉर्मेट हो गई है, लॉस्ट हो गई है partition या करप्ट हो गई है, आपकी सिस्टम क्रैश हो गई है, वायरस अटैक हुई है, और भी कई तरह के सिनारियो होते हैं जहां से आपकी जो डेटा है वो लॉस हो जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, deleted files recovery, crash computer, raw files recovery, ये सभी ऑप्शंस हैं जिसके द्वारा आप इस सॉफ्टवेयर से डेटा को रिकवर कर पाएंगे जो डेटा आपकी लॉस हो गई है, चाहे वो data photo, video, audio, image या कोई भी ईमेल या कोई भी आपकी अदर कोई डेटा क्यों ना हो। बहुत ही इजी और सिंपल इंटरफेस है जहां से तीन स्टेप में आपको डेटा को रिकवर करने हैं। आपको लोकेशन सेलेक्ट करने हैं, स्कैन करने हैं लॉस्ट फाइल्स को और रिकवर कर लेने हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है, कौन-कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम जो है Windows के लिए सपोर्ट करती है, तो सिंपली Windows 7, 8, 10 और 11 भी। यहाँ पर कौन से फाइल सिस्टम है, N T F S, X FAT, FAT sixteen and FAT thirty two, बहुत सारे लैंग्वेजेज में भी अवेलेबल है। इतने सारे स्टोरेज डिवाइसेज हैं, हार्ड डिस्क, पेन ड्राइव और सी डी डी वी डी वगैरह से आप इसे रिकवर कर सकते हैं। कुछ ऐसे फैक्ट हैं जो आप इस सॉफ्टवेयर को यूज करेंगे तो आपको यूज करने के दौरान कुछ कन्फ्यूजन होगी, तो आप फैक्ट को पढ़ सकते हैं, गो थ्रू कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि जो हमारी 4DDiG for Windows जो सॉफ्टवेयर डेटा recovery है, इसे आप सिंपली जो डाउनलोड किए होंगे इसे आप सिंपली इंस्टॉल कर ले, और अगर आप लाइसेंस की परचेज किए हैं तो इस सॉफ्टवेयर का फुल फीचर्स का इस्तेमाल कर पाएंगे, चाहे वो आपकी डेटा फॉर्मेट के द्वारा लॉस हो गई हो, डिलीट के द्वारा लॉस हो गई हो, या क्रैश हो गई हो सिस्टम, या रॉ फाइल सिस्टम क्यों ना कन्वर्ट हो गई हो, तब भी आप इस सॉफ्टवेयर के मदद से आप अपने कंप्यूटर से डेटा को रिकवर कर पाएंगे। बहुत ही इजी टू यूज Software है ये और बहुत ही उपयोगी सॉफ्टवेयर हो सकती है अगर आप कोई इंपॉर्टेंट और वैल्यूएबल डेटा लॉस कर दिए हों। Tenorshare 4DDiG जो सॉफ्टवेयर है इसकी आइकन डेस्कटॉप पे बन जाती है। हालांकि आप स्टार्ट पर क्लिक करके भी आप इसे लॉन्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बस लोकेशन को सिलेक्ट करना है, जो, जो मैंने कहा था कि आपको यहाँ पर लोकेशन सेलेक्ट करने होते हैं, स्कैन करने होते हैं और डेटा को रिकवर करने होते हैं। ये थ्री स्टेप्स में आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं, अपने डेटा को रिकवर कर पाएंगे। जैसा कि डी ड्राइव से हमने वो डेटा को डिलीट किया था परमानेंटली, तो हम यहाँ पर डी को सिलेक्ट करेंगे। अदरवाइज आप डेस्कटॉप कोई रिसाइकल बिन या कोई फोल्डर की लोकेशन उसे भी आप डिफाइन कर सकते हैं। क्रैश कंप्यूटर से भी आप जो है एडवांस रिपेयर मेथड के द्वारा स्कैन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए डी ड्राइव को सिलेक्ट करते हुए हमने स्कैन इनिशिएट किया है और कंप्यूटर डॉट टी एक्स टी जो मैंने परमानेंटली डिलीट किया था वो फाइल आपको यहाँ पर 36 बाइट्स की दिख रही है और यहाँ पर फास्ट स्कैन के मेथड से ही आपको ये कंप्यूटर में जो डेटा डिलीट हुई थी वो आपको रिकवर हो गई। और एक नोटिस आई कि अगर आप अपना जो फाइल ढूंढ रहे हैं वो आपको यहाँ पर स्कैन रिजल्ट में सामने नहीं आती है तो डीप स्कैन आप यूज कर सकते हैं। डबल क्लिक के माध्यम से आप देखिए computer is an electronics device जो इसके अंदर डेटा थी वो यहाँ पर आपको दिख गई है। तो डी ड्राइव में अभी भी डेटा नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से देख पा रहे हैं कि डेटा अभी भी अवेलेबल है। तो सिंपली आप रिकवर पर क्लिक करते हुए वैसा ड्राइव सेलेक्ट ना करें जहाँ पर ये डेटा पहले से मौजूद थी। अगर आपको डेटा नहीं दिखती है डीप स्कैन का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर डी ड्राइव को ना लेते हुए आपको कोई दूसरा सी ड्राइव या ई ड्राइव या एफ ड्राइव या पेन ड्राइव, Hard drive भी अलग से यूएसबी पोर्ट पर लगाकर आप उसमें डेटा को रिकवर कर सकते हैं। जैसे सपोज सी ड्राइव पे माई डेटा फोल्डर क्रिएट करते हुए हमने यहाँ पर रिकवर किया, व्यू रिकवर्ड पर क्लिक करते हुए लोकेशन देख सकते हैं कि जो आपकी डेटा रिकवर होके आई है वो सी ड्राइव के अंदर माई डेटा फोल्डर के अंदर वो जो हमने डिफाइन किया। तो कंप्यूटर डॉट टी एक्स टी जो एक नॉर्मल जो फाइल थी टेक्स्ट फाइल, वो हमने सिंपली परमानेंटली डिलीट किया था और वो अब रिकवर हो गई। कट कॉपी के माध्यम से आप इसे फिर ट्रांसफर कर सकते हैं। जब आप एग्जिट करेंगे तो डीप स्कैन के लिए वो आपको रिकमेंड करती है कि अगर आपको डेटा नहीं मिल रही है तो आप डीप स्कैन इनिशिएट करें। डीप स्कैन तब हम करेंगे जब हमारी डेटा फॉर जो ड्राइव है वो फॉर्मेट हो गई हो या, या partition डिलीट हो गई हो या partition रॉ हो, तब हमें डीप स्कैन करने होते हैं। जैसे सपोज यहाँ पर कुछ इमेजेस हैं, इसके अंदर हमने पेस्ट कर दिया और फॉर्मेट कर दिया अपने ड्राइव को, तो यहाँ पर देखिए फॉर्मेट करने के बाद भी आपकी जो डेटा है वो लॉस हो जाती है। Tenorshare 4DDiG ये एक ऐसी सॉफ्टवेयर है जिसके माध्यम से आप फॉर्मेटेड डेटा को भी वापस ला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डी ड्राइव को सिलेक्ट करते हुए जब हमने फास्ट स्कैन किया तो यहाँ पर आप देखिए फास्ट स्कैन में फाइल फाउंड जीरो है, यानी कोई भी अभी तक जो है फाइल्स फास्ट स्कैन के द्वारा रिकवर नहीं की गई है, नहीं दिख रही है आपको स्कैनिंग रिजल्ट में। तो यहाँ पर एक नोटिस आती है कि आपको डीप स्कैन इनिशिएट करनी चाहिए। अगर आपका ड्राइव फास्ट स्कैन से डेटा रिकवर नहीं होती है तो आपको डीप स्कैन इनिशिएट करनी चाहिए फॉर्मेटेड ड्राइव के ऊपर, डिलीटेड partition के ऊपर और रॉ ड्राइव के ऊपर, रॉ फाइल सिस्टम के ऊपर। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं रॉ फाइल्स यहाँ पर आपको दिख रही है। जो भी पांच इमेजेज फॉर्मेटेड से पहले अवेलेबल थी और फॉर्मेट होने के बाद वो अवेलेबल नहीं है, तो आप इसे सिंपली 4DDiG software के माध्यम से सिंपली रिकवर कर सकते हैं। और जो सॉफ्टवेयर जो जो ये सॉफ्टवेयर है बहुत ही कम दामों में ईजिली अवेलेबल हो जाती है, वन मंथ, वन ईयर और लाइफ टाइम लाइसेंस के साथ। सिंपली आप इसे सेलेक्ट करते हुए रिकवर करेंगे दूसरे ड्राइव के ऊपर, सेम ड्राइव के ऊपर रिकवर ना करें। और जब ये रिकवर हो जाएगी तब तब आप इसे कट कॉपी पेस्ट के माध्यम से आप इसे दूसरे ड्राइव पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन वैसा ड्राइव पर ना करें जहां से ये डेटा जो है लॉस हुई, हुई थी। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी माध्यम से कट कॉपी पेस्ट के माध्यम से आप डेटा को फिर से वहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं जहाँ पर आपकी ये डेटा पड़ी हुई थी, यानी हमारे केस में डी ड्राइव के ऊपर कंप्यूटर डॉट टी एक्स टी को भी हम हम लोग कट कॉपी पेस्ट के माध्यम से उधर ट्रांसफ़र कर सकते हैं जहाँ पर ये डेटा पड़ी हुई थी। तो यहाँ पर सिंपली आप इस वीडियो के माध्यम से समझे कि डेटा रिकवरी बहुत ही आसान है, आप अपने घर बैठे भी डेटा को रिकवर कर सकते हैं। अगर आपकी जो स्टोरेज डिवाइस है वो लॉजिकली अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप घर बैठे भी इस सॉफ्टवेयर के इस्तेमाल से आप घर बैठे डेटा को रिकवर कर पाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप बाय नाउ पर क्लिक करते हैं, किसी भी तरह की एडिशंस को अगर आप परचेज करेंगे वन मंथ, वन ईयर और लाइफ टाइम लाइसेंस के लिए, तो आपको हमारे इस वीडियो के ऊपर एक कूपन कोड दी गई है। उस कूपन कोड के माध्यम से, जैसा कि आप देखिए, one year licence four thousand seven sixty four hundred rupees में आपको मिल रही है I N R में। जैसे ही आप ये कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो अप्रॉक्स फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको थर्टी परसेंट यानी डिस्काउंट मिल जाती है। तब आप इस, इस बिलिंग इन्फॉर्मेशन को फुलफिल करते हुए इस सॉफ्टवेयर को परचेज कर सकते हैं। मात्र तीन हज़ार रुपये में आपको ये सॉफ्टवेयर लाइस वन ईयर लाइसेंस के साथ मिल जाती है। तो Tenorshare 4DDiG data recovery का इस्तेमाल करें। ये मैक वर्जन के लिए भी अवेलेबल है। मैक ऑपरेटिंग सिस्टम जो लोग भी यूज कर रहे हैं, एप्पल यूजर हैं वो, तो उनके लिए भी मैक वर्जन है इस सॉफ्टवेयर का। अपने मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर डेटा को रिकवर कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.